Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों 21 सेशन के लिए mbbs, bds के admission कंप्लीट हो चुके हैं। अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स इस प्रकार से आ रहे हैं कि एमसीसी की counseling के लिए जो सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट की थी वो कब तक refund होगी। ये सिक्योरिटी मनी उन सभी स्टूडेंट्स को refund होगी जिनका admission हो चुका है, जिन्होंने seat ज्वाइन कर ली है, और जिनको seat अलॉट नहीं हुई है उन कैंडिडेट को भी ये refund मिलेगा। उन कैंडिडेट को refund नहीं मिलेगा जिन्होंने second round, mop up round और stray vacancy round में seat अलॉट होने के बाद ज्वाइन नहीं की है, उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो चुकी है। अभी सिक्योरिटी मनी कब तक refund होगी? तो ये सिक्योरिटी मनी counseling ओवर होने के बाद एमसीसी द्वारा जो लास्ट डेट नोटिफाई की जाती है, जो फिफ्टींथ मई 22 थी, उसके बाद में ये फाइनेंशियल कस्टोडियन द्वारा refund की जाती है। तो इसमें जनरली जो लास्ट डेट होती है admission की, उससे 40 से 45 डेज का समय लिया जाता है। यानी कि प्रीवियस ईयर में हमने देखा है कि 40 डेज से लेके 45 डेज के बीच में ये सिक्योरिटी मनी सभी कैंडिडेट के लिए refund हो जाती है। तो ये जो bds की लास्ट डेट थी admission की, वो फिफ्टींथ मई 22 थी। तो ये 25 जून से 30 जून 22 के बीच सभी एलिजिबल कैंडिडेट को refund हो जाएगी ये सिक्योरिटी मनी। ये हमें पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ये जो मैं बता रहा हूं आपको, ये जो पाँच छः साल के प्रीवियस ईयर में जिस प्रकार से ये सिक्योरिटी मनी जितना टाइम लिया गया था उतना ही टाइम मैं इसमें भी बता रहा हूं, और ये एक्यूरेट इतना ही होता है, यानी कि 40 से 45 के बीच में ही ये समय लिया जाता है। मैं दोबारा से रिपीट करता हूं, ये सिक्योरिटी मनी 25 जून 22 से 30 जून 22 के बीच refund हो जाएगी। ये उसी अकाउंट में refund होती है जिस अकाउंट से कैंडिडेट ने पे किया था, और refund की लिस्ट भी एमसीसी की वेबसाइट पर पब्लिश कर दी जाएगी। स्पेशल stray vacancy round के लिए जो अलग से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट हुई थी, वो भी एलिजिबल कैंडिडेट को सेम टाइम यानी 25 से 30 जून के बीच में मिलने की पूरी पूरी संभावना है। refund के लिए कैंडिडेट को कुछ भी नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक जिस अकाउंट से पे किया गया था उसी अकाउंट में refund वापस आ जाएगा। तो इसके लिए आपको वेट करना होगा 25 से 30 जून तक। जैसे ही ये refund होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। जो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं और फिर भी उनका refund नहीं होता है तो उनको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। मैं उस समय आपको मेल आईडी बता दूंगा, उस पर आप मेल करेंगे तो ये आपको, आप अगर एलिजिबल हैं तो आपको refund मिल जाएगा। तो ये जानकारी थी एमसीसी के refund के बारे में। ये जानकारी मैंने आपको दी है प्रीवियस ईयर को देखते हुए, यानी कि प्रीवियस ईयर में कितना टाइम लिया गया था और अभी क्या संभावना हो सकती है, कितनी तारीख तक ये आ सकती है। तो जैसे ही ये refund हो जाएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।